आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि स्वप्न का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले स्वप्न का अर्थ समझते हैं। स्वप्न का अर्थ होता है सपना जो नींद में देखने वाली कल्पनाएं या दृश्य हों या जो असली न हों। यानी कि एक तो हम जो नींद में सपना देखते हैं उसे स्वप्न कहते हैं। एक इसके अलावा हम अपने जीवन में किसी चीज़ को पाने का या कुछ प्राप्त करने का जो सपना देखते हैं उसे भी स्वप्न कहा जा सकता है। तो स्वप्न का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा वास्तविकता, और वास्तविकता का अर्थ होता है जो वास्तविक हो, सच हो या जो वास्तविक जीवन में घटित हो। तो आइए अब हम स्वप्न और वास्तविकता को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि वास्तविकता और स्वप्न के बीच फर्क समझना जरूरी है, या फिर आप कह सकते हैं स्वप्न में हीरो बनने का ख्याल उसे बहुत अच्छा लगा, या फिर आप कह सकते हैं स्वप्न की दुनिया में खो जाना आसान है लेकिन वास्तविकता का सामना करना जरूरी है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।